हाई गाइज इसमें हम लोग दूसरा option देखेंगे किस तरीके से यह identify करता है हम लोग यह क्या देख रहे हैं यहां आप लोग एक बर में को पड़े के सुना देता हूं ठीके यह एक्चुली identify करता है C++ कि कौन से विली किसको पास करना है मतलब किस तरीके से identify करता है वही हम लोग देख रहे हैं पहला तो यह पहला जो है exact match यह हम लोग देख चुके हैं दूसरा देखते हैं suppose कि कभी ऐसा compare के पास condition आता जिसमें कि उसको exact match नहीं मिलता है तब वह क्या करता है तब वह उसको match करता है देखिए लिगा C++ tries to find a match through promotions ठीके promotion को find करता है इसका मतलब क्या हुआ चलिए हम लोग इसको practical में देखते हैं यहां मैंने दो फंक्शन प्रोटो टाइप लिखा है एक में care pointer का use किया है और एक में int लिखा हुआ है यहां मैंने एक care data tap लिया है st variable है और इसको मैंने a दिया हुआ है value okay value को मैंने यहां call किया है value function name function name में मैं इसको मैंने call किया और इसको मैंने लिखा हुआ st यानि कि a clear है अब function definition दिख लेता है ज़र आसा function definition int m और m में जो भी होगा हुआ हमें output screen पर दिखाए देगा now value जो दूसरा मारा function value जो की care pointer था हुआ care pointer x और यह pointer x हमें output screen पर दिखाए देगा जो भी इसके पास आएगा हुआ okay now जब हम लोग function को call कर रहे हैं तो हम लोग simply इसमें पास कर रहें क्या STST मतलब एक अरेक्टर को पास कर रहे हैं चैक करेगा यह किसके पास ऐसाया इसके पास एक ओर फंक्षिन प्रोटोटाइप रहता यह ACLU करेगा ओगे लेकिन वैसा इसके पास exact मेच नहीं है इस्निंट प्रोग्राम के लेकिन身 कै WORK कर रहे हैं लेकिन कैर पोइंटर को यह गया सकता थिक जैसलल चैसल आता है partly कसी के ऐड्रेश को फॉच्ट करेंगा लिकर्षास है तो 1 आटमलग। कौन पास नहीं करेगा या फिर कौन होल्ड नहीं करेगा हमें सिफ अल्टरनेट को देख रहा है यानि कि केर यहां मौजूद नहीं है तो केर जब मौजूद यहां नहीं है तो उसका काम कौन करेगा उसका काम यह इंट करेगा तो यह st चला जाएगा int के पास यह क्यार का एक alternate है ठीक है तो जब हम इसको रन करेंगे तो हमें a तो नहीं मिलेगा output screen पर लेकर इसका value मिलेगा a का value देखें हम इसको run करता हूं यहां आपको दिखा देगा 97 तो इस तरीके से यह run करता है जब इसको exact match नहीं मिलता है तो ध्यान रहे यह डिमेरिट नहीं अच्छली इसका यूज भी होता है क्यी जगहों पर लेकिन अगर आप function अवर्लोडिंग कर रहे हैं अपने प्रोग्राम में तो इस बात को ध्यान रखिए कि आप exact match दें जब आप function को overload कर रहे हो तव ताकि आपका output सही आ सके अदर्वाज आप यहां अगर character pass value character pass कर रहे हैं और यहां hold करने के लिए character आपको function prototype function definition नहीं है तो आपको गलत output मिल सकते हैं यानि कि आपकी उमीद के अनुसार आपका output ना मिले तो इस बात का ख्याल रहतना है थैंक्स वाचंग दूस वीडियो